Hello everyone, welcome to let's study Sath Sath. तो अब हम फिर से हड़प्पा सभ्यता के 25 क्वेश्चंस करेंगे जो हमारी सीरीज़ में रह रहे थे, लास्ट 25 क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी सीरीज़। चलिए join us. Question number 76, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए थे? देखिए ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है सी जी पी सी एस में पूछा गया, ठीक है, 2011 में। और ये छोटे किसी भी एग्जाम में आने के लिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, अब हम इस, इसके ऑप्शन पढ़ लेते हैं। शेर, घोड़ा, गाय, हाथी। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, शेर। ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन में क्या पूछा था हमसे कि पशु के अवशेष जो सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं पाए गए। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग घोड़े से भी अवगत थे और हाथी से भी, क्योंकि जब वो मोहर पाई गई थी तो उसके नीचे इन, इनके चित्र बने हुए थे और गाय से, गाय तो नहीं पाई गई थी पर बैल पाया गया था सिंधु घाटी सभ्यता में। तो बैल पाया गया था तो गाय भी तो कहीं होगी, इसलिए गाय के अवशेष भी मिले थे। चलिए नेक्स्ट, दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। इसमें तीन कथन दिए गए हैं जिसके ऑप्शन मतलब कूट नीचे दिए गए हैं कि कौन से कथन सही है। ठीक है, हम कथन पढ़ लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का समाज चार वर्गों में विभाजित था। कथन दूसरा कह रहा है जादूगर विद्वान वर्ग में शामिल था। और तीसरा कह रहा है सिंधु घाटी सभ्यता में दास प्रथा का प्रचलन था। उपयुक्त कथन में से मतलब कौन से कथन सत्य हैं? ऊपर जो तीन कथन दिए गए हैं उनमें से कौन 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 से कथन सत्य हैं, तो हम इन्हें पढ़ लेते हैं ठीक से। सिंधु घाटी सभ्यता का समाज चार वर्गों में विभाजित था, बिल्कुल सही है। हाँ, वहाँ चार वर्ग बटे हुए थे, तभी तो पुरोहित थे, निवासी थे, वहाँ के अलग कारीगर अलग तरीके से रहते थे, टीले बने हुए थे कि पुरोहित ऊंचे टीले पर रहेगा, तो वो वर्णों में विभाजित था, तभी उनके रहने की जगह इस तरह से थी। ठीक है, अब दूसरा पढ़ लेते हैं। जादूगर विद्वान वर्ग में शामिल थे। इस इस कथन का कहने का मतलब है कि जो जादूगर थे उन्हें विद्वान के वर्गों में रखा जाता था, बिल्कुल सही बात है, रखा जाता था। सिंधु सभ्यता में दास प्रथा का प्रचलन था, हाँ जी था, ये भी ठीक है। तो इससे ये तीनों कथन बिल्कुल ठीक है। तो कौन सा राइट ऑप्शन हुआ? ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इसमें दो वर्ग दिए हुए हैं, ये एक ये है और एक ये है। तो ये पूछ रहा है कि इस इसमें जो भी वर्ग का नाम दिया गया है क्या वो सामने वाले उससे उसके कार्य थे या नहीं थे, तो उसमें एक असुमेलित है, तो वही हमें छांटना है। ठीक है, अब हम इसे पढ़ लेते हैं। विद्वान वर्ग वैद्य थे, ऑप्शन बी में है योद्धा वर्ग युद्ध करने वाले लोग थे, ऑप्शन सी है व्यापारी वर्ग चर्मकार थे और श्रमिक वर्ग कृषक थे। तो इसका राइट ऑप्शन है, मतलब इसमें गलत जो मिला हुआ है वो ऑप्शन सी मिला हुआ है। ठीक है, ऑप्शन सी व्यापारी वर्ग, चर्मकार, ये व्यापार करने वाले होते थे इसमें, व्यापारी वर्ग में। चलिए नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग का मुख्य व्यवसाय क्या था? ये एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है और इस, ये तो बहुत बार रिपीट होता है क्वेश्चन की वहाँ पर मुख्य कार्य क्या होता था। तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम पहले, व्यापार, पशुपालन, शिकार या कृषि। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, सिंधु घाटी सभ्यता में कृषि हुआ करती थी। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह नगर है? इसके ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम। ऑप्शन ए है सिकंदरिया और ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है महास्थानगढ़, ऑप्शन डी है नागपट्टनम। ठीक है, राइट ऑप्शन है, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी लोथल। तो हड़प्पा में बंदरगाह कहाँ पाया गया था? लोथल में। एकमात्र ऐसी जगह थी लोथल जहाँ पर बंदरगाह पाया गया था और यही हड़प्पा सभ्यता की, सिंधु घाटी सभ्यता की वाणिज्यिक राजधानी थी। ठीक है, थ्योरी वाली वीडियो में मैंने सारी डिटेल दी है, सारे पॉइंट्स की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं इसके, हड़प्पा संस्कृति से, पश्चिमी भारत के ताम्रपाषाण से, ऑप्शन सी कह रहा है वैदिक सभ्यता से, ऑप्शन डी कह रहा है चांदी के आहत सिक्कों से। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए हड़प्पा सभ्यता से। हड़प्पा सभ्यता में सबसे ज़्यादा चांदी की चीज़ें मिली हैं। चलिए नेक्स्ट, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में प्रथम थे? मतलब ये किसी एक वस्तु को बहुत ज़्यादा उत्पादित करते थे, उसमें प्रथम थे। ये भी एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन पढ़ लेते हैं, मुद्राएं, ऑप्शन बी है कांसे के औजार, ऑप्शन सी है कपास, ऑप्शन डी है जौ। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी कपास। यहाँ पर बहुत ज़्यादा उगाई जाती थी कपास। नेक्स्ट, हड़प्पाकालीन स्थलों से अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो ये इसमें पूछना चाह रहा है कि जो इसमें तीन जो धातु हैं वो हड़प्पा सभ्यता में मिली थी, पर एक ऐसी धातु है जो हड़प्पा सभ्यता में नहीं मिली थी। ये भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, यू कैन सी दैट. चलिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं, तांबा, स्वर्ण और चांदी और लोहा। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी लोहा। सिंधु घाटी सभ्यता में लोहा नहीं मिला था। सिंधु घाटी की खुदाई में मिले अवशेषों में तत्कालीन व्यापारियों और आर्थिक विकास के उद्योक्ता निम्न में से कौन से थे? ठीक है, ये सीपीओ में पूछा गया 2003 में क्वेश्चन। ऑप्शन पढ़ लेते हैं, मिट्टी के बर्तन, मुद्राएं, नावें या मकान। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी मुद्राएं। ठीक है, नेक्स्ट, दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। नीचे तीन कथन दिए गए हैं और उसके कूट नीचे दिए गए हैं कि कौन से सही हैं। ठीक है, जिस प्रकार अभी पिछला क्वेश्चन आया था। चलिए हम पढ़ लेते हैं। सिंधु निवासियों का व्यापार संतुलित था, और कथन दूसरा कह रहा है बाह्य व्यापार जलीय मार्ग से होता था, और कथन तीसरा कह रहा है स्थलीय मार्ग अज्ञात था। तो कौन सा सत्य है? या तो ये तीनों सत्य हैं, या एक सत्य है, या एक या दो सत्य है, या कोई सा भी सत्य नहीं है। तो इसे पढ़ लेते हैं पहले ठीक से।
पहला पहला क्या कह रहा है? सिंधु निवासियों का व्यापार संतुलित था। बिल्कुल सही बात है, संतुलित था उनका व्यापार। बाह्य व्यापार जलीय मार्ग द्वारा होता था। हाँ बिल्कुल सही बात है, लोथल में भी मैंने बंदरगाह बताया था तो उसी जलीय मार्ग द्वारा होता था। और स्थलीय मार्ग अज्ञात था? नहीं, वो स्थलीय मार्ग भी जानते थे। ठीक है, तो थर्ड गलत है, तो इसका राइट ऑप्शन हुआ ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस निर्माणी मतलब शिल्पशाला निर्माण स्थल जो होता है, स्थल से चूना पत्थर और चर्ट फल मतलब ब्लेड, ब्लेड के जैसे बने हुए के टेढ़े उत्पादन ठेरे उत्पन्न किए जाते थे और सिंध में विभिन्न हड़प्पा बस्तियों में भेजे जाते थे। मतलब वहाँ पर तो एक शिल्प स्थल से वहाँ से उत्पन्न किए जाते थे, वहाँ बनाए जाते थे और हड़प्पा के विभिन्न बस्तियों में भेजे जाते थे। ये सी डी एस में पूछा था 2020 में, ये लिखा हुआ है इसके। चलिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं इसके। ऑप्शन ए है सुक्कुर और रोहिणी पहाड़ियों पर, ऑप्शन बी है राजस्थान के खेतड़ी पर, और ऑप्शन सी है चगाई पहाड़ियों पर, ऑप्शन डी है बलूचिस्तान की पहाड़ियों पर। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। ठीक है, सुक्कुर और रोहिणी पहाड़ियों पर भेजे जाते थे, हड़प्पा सभ्यता की ये बस्ती थी एक। चलिए नेक्स्ट, सिंधु घाटी के लोग थे, पूजा किसकी करते थे, ये पूछा गया इसमें, यूके पीसीएस में पूछा गया, यूके मतलब उत्तराखंड। चलिए पढ़ लेते हैं ऑप्शन। ऑप्शन ए है पशुपति, ऑप्शन बी है इंदिरा इंद्र और वरुण, ऑप्शन सी है ब्रह्मा, ऑप्शन डी है विष्णु। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, पशुपति को ज़्यादा पूजा जाता था वहाँ पर। चलिए नेक्स्ट, देवी माता की पूजा किससे संबंधित थी? एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, मतलब ये बहुत बार रिपीट होगा। आर्य सभ्यता से, भूमध्य सागरीय सभ्यता से, ऑप्शन सी है सिंधु घाटी की सभ्यता से, ऑप्शन डी है उत्तर वैदिक सभ्यता से। तो इसका राइट ऑप्शन तो सबको पता होगा कि देवी माता की पूजा कहाँ होती थी, ऑप्शन सी सिंधु घाटी सभ्यता में। चलिए नेक्स्ट, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांसे कांसे की मूर्ति प्राप्त हुई है? आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। ठीक है, ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम। ऑप्शन ए है मोहनजोदाड़ो, ऑप्शन डी है कालीबंगा, ऑप्शन सी है हड़प्पा, ऑप्शन डी है बनावली। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए मोहनजोदाड़ो, यहीं से ही कांसे की बनी हुई मूर्ति मिली है। नेक्स्ट, मृण पट्टिका का उत्कीर्ण सिंह युक्त देवता की कीर्ति प्राप्त हुई है। यूपी पीसीएस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। स्थल के नाम दिए हुए हैं ऑप्शन में। ऑप्शन ए है बनावली, ऑप्शन बी है कालीबंगा, ऑप्शन सी है लोथल, ऑप्शन डी है सुत सुतकोंग डोर। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी कालीबंगा से मिली है।
कालीबंगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें ये बताना है कि कौन सा ठीक सुमेलित नहीं है। ठीक है, मतलब नहीं वाला, इस पॉइंट को ज़्यादा ध्यान से देखना, नहीं वाला बताना है हमें। ठीक है, ऑप्शन ए है कंठहार आभूषण है एक, ऑप्शन बी है दीप लक्ष्मी देवी है एक, और आदित्य आदित्य जो है वो भी एक देवी हैं, और रुद्र देव दे, युद्र रुद्र शिव देवता। तो इसका ऑप्शन जो गलत है वो सी ऑप्शन गलत है, आदित्य कोई देवी नहीं थी। ठीक है, नेक्स्ट, दिए गए निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। इसमें चार कथन दिए हुए हैं और नीचे उनके कूट दिए गए हैं कि कौन से सही है। देखिए ये नीचे बता रहा है दिए हुए उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं, मतलब हमें ये बताना है कि कौन से सही हैं। ऑप्शन ए में कह रहा है कि पहला, दूसरा और तीसरा कथन सही है। ऑप्शन बी कह रहा है दूसरा, तीसरा और चौथा कथन सही है। ऑप्शन सी कह रहा है पहला, तीसरा और चौथा कथन सही है। और ऑप्शन डी कह रहा है कि ये ऊपर दिए हुए चारों कथन बिल्कुल सही हैं। ठीक है, अब हम पहले कथन पढ़ लेते हैं, फिर हम देखते हैं कि कौन कौन से कथन सही है। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता में सर्वाधिक संख्या में नारी की मृत मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। ये बात बिल्कुल सही है कि वहाँ से नारियों की मूर्ति बहुत प्राप्त हुई है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता है ही मातृसत्तात्मक सभ्यता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला कथन पढ़ लेते हैं। हड़प्पाई लोग धरती की उर्वरता की देवी मानकर पूजा करते थे। हाँ, वहाँ से एक मूर्ति भी मिली है जिनके उनके गर्भ से एक पेड़ निकल रहा है, जिन्हें धरती माता के रूप में पूजा जाता था। बिल्कुल सही कथन है। और थर्ड कथन पढ़ लेते हैं हम। हड़प्पा सभ्यता में वृक्ष पूजा व नाग पूजा का प्रचलन था। बिल्कुल सही है। हाँ, वहाँ पर वृक्ष की पूजा भी की जाती थी और नाग पूजा भी की जाती थी। और फोर्थ ऑप्शन पढ़ लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग भूत प्रेत एवं जादू टोना में विश्वास नहीं करते थे। ये बिल्कुल गलत है, वो करते थे इस सब में विश्वास। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो गया? ऑप्शन ए, पहला, दूसरा और तीसरा कथन सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा सभ्यता की मोहरों पर नहीं मिला है? ये यूपी पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये, ये कह रहा है, मैंने बताया था एक मोहर मिली थी, थ्योरी वाली वीडियो में बताया था कि उसके नीचे क्या क्या चीज़ मिली थी लेफ्ट राइट में। ठीक है, आगे पीछे। अब हम ऑप्शन पढ़ लेते हैं, बैल, हाथी, घोड़ा या भैंस। तो इसमें क्या नहीं मिला था? ऑप्शन सी, घोड़ा नहीं मिला था इसमें, उस मोहर पर बना हुआ। नेक्स्ट, सर्वाधिक संख्या में मन के किस का निर्माण किससे हुआ है? ऑप्शन ए है पक्की पकी हुई मिट्टी मतलब टेराकोटा से, और लेपिस से, जप्स जैस्पर से और सैल खड़ी से। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ए, पकी हुई मिट्टी मतलब टेराकोटा से सबसे ज़्यादा मनके बनाए जाते थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति से प्राप्त मोहरों और टेराकोटा अलग कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ है? चलिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं, गाय, हाथी, गैंडा और बाघ। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, गाय। मैंने कहा था ना सिंधु घाटी सभ्यता में बैल के साक्ष्य बहुत मिले हैं पर गाय के साक्ष्य नहीं मिले हैं। पर जब अगर बैल है तो गाय भी तो कहीं ना कहीं होगी। चलिए नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? ये भी एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। हम पढ़ लेते हैं, ब्राह्मणी, तमिल, खरोष्टी या अज्ञात। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी। इसमें लिपि का ज्ञान नहीं हुआ था कि किस तरीके की करते थे, वो चित्र बना दिया करते थे दीवारों पर, गुफाओं में भी चित्र मिले, पर लिपि की समझ अभी तक नहीं हुई है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ये भी एसएससी में पूछा गया है। इसमें बता रहे हैं कि नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं वो एक ऑप्शन ऐसा है जो सुमेलित नहीं है। चलिए पढ़ लेते हैं ऑप्शन। मृदंड लाल और गुलाबी रंग, सही है, ये बिल्कुल सही दिया हुआ है। और ऑप्शन बी है मुद्राएं घनाकार और गोलाकार सोने और चांदी की। हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता में वैसे जो व्यापार होता था वो एक सामान को अदला बदली के द्वारा होता था, पर यहाँ पर मुद्रा भी मिली है, घनाकार भी मिली है, आयताकार भी मिली है, गोलाकार भी मिली है और सोना चांदी और कांस्य की भी प्राप्त हुई है, तो ये ठीक है। और सी आभूषण, हाँ यहाँ पर आभूषण सही है। और डी है इसमें मृण मूर्तियाँ हरे रंग की हैं, नहीं ये गलत है, वो लाल रंग ज़्यादा यूज़ करते थे। चलिए नेक्स्ट, हड़प्पाई मूर्ति कला के अंतर्गत कौन शामिल है? ठीक है, नीचे कूट दिए गए हैं, अगर ऊपर कथन जैसे भी सही होंगे उस तरीके से, तो हम पहले उसे पढ़ लेते हैं कथन को। एक है कथन योगी की मूर्ति, बिल्कुल सही है, यहाँ पर एक योग की मुद्रा में खड़े हुए योगी की मूर्ति प्राप्त हुई है। ठीक है, ऑप्शन बी बी कह रहा है कांस्य की नृत्य मूर्ति, तो ये भी सही है, कांस्य की एक नृत्य करती हुई मूर्ति प्राप्त हुई है। ठीक है, गोमतेश्वर की मूर्ति नहीं, यहाँ से कोई गोमतेश्वर की मूर्ति प्राप्त नहीं हुई है। और फोर्थ कथन क्या कह रहा है, संयुक्त पशुपति मूर्ति, हाँ ये ठीक है, ये प्राप्त हुई है। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो गया? ऑप्शन बी हो गया। एक, दो और चार सही है, तीन गलत है। नेक्स्ट, हड़प्पा संस्कृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये नीचे चार कथन दिए गए हैं, इनमें से कोई एक कथन है जो हड़प्पा संस्कृति से बिल्कुल अलग दिया गया होगा। हम पढ़ लेते हैं पहले ये कथन।
यह उपमहाद्वीप के प्रारंभिक नगर की साक्षी रही है। बिल्कुल सही बात है, ये उपमहाद्वीप की साक्षी रही है प्रारंभिक नगरों की, और यह सबसे बड़ी सभ्यता है भारतीय उपमहाद्वीप की। बी पढ़ लेते हैं। इसमें दाहिं ओर से बाईं ओर को लिख लिखी जाने वाली लिपि के प्रथम उपयोग के संकेत मिले हैं। हाँ, यहाँ पर पहले दाएं से बाएं लिखा जाता था और बाएं से दाएं लिखा जाता था, परंतु इसकी लिपि का कोई ज्ञान नहीं हुआ कि किस तरीके की लिपि थी। ये सही है। अ, अगला पढ़ लेते हैं। इसमें इसमें मूर्ति बना बनाने की कला के एक माध्यम के रूप में लोहे के सबसे आरंभिक आरंभिक ज्ञात उपयोग का प्रमाण मिला है। नहीं, सिंधु घाटी सभ्यता में तो लोहे का उपयोग ही नहीं हुआ है। लोहे की खोज जो हुई थी वो उत्तर वैदिक काल में हुई थी। चलिए अगला पढ़ लेते हैं, वैसे तो अगला ठीक ही है। इसमें मूर्तियां बनाने की कला के एक माध्यम के रूप में पत्थर के सबसे आरंभिक ज्ञात उपयोग का प्रमाण मिलता है। बिल्कुल सही है, हाँ, पत्थर की बनी हुई मूर्तियां थीं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कारण हड़प्पा सभ्यता के पतन के लिए उत्तरदायी नहीं था? नीचे चार कारण दिए गए हैं और उसमें कई तरीके से ख़त्म होने के बारे में बताया था सिंधु घाटी सभ्यता में, और उसके नीचे कारण दिए गए हैं, पर इनमें से एक कारण नहीं है जो सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण हो। हम ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ये किस एग्जाम में आई है? असिस्टेंट कमांडर के एग्जाम में आया हुआ है 2010 में। तो इसका पहला ऑप्शन है पारिस्थितिकी बदलाव, दूसरा ऑप्शन है भूकंप, तीसरा ऑप्शन है जल परिवर्तन और तीस फोर्थ ऑप्शन है आर्य आक्रमण। तो इसका रा, राइट ऑप्शन है जल परिवर्तन। जल परिवर्तन कोई वो नहीं था इसका कारण, इसके पतन का। वैसे हड़प्पा सभ्यता के पतन के बहुत सारे कारण बताए गए हैं, जिसमें पारिस्थितिकी बदलाव बताया गया है और जो नी, नील नदी थी उसका बांध टूट गया था, उसकी वजह से वो सब बह गए थे, वो सिंधु नदी का बांध टूटने से। और वहाँ भूकंप के बारे में बताया गया है और आर्यों के आक्रमण के बारे में बताया गया है। चलिए, ये आज हमारा लास्ट क्वेश्चन था और सिंधु घाटी सभ्यता के आए हुए सभी क्वेश्चन की सीरीज पूरी हो गई है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बौद्ध धर्म के बारे में बताऊंगी और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगी, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे वीडियो को, और please subscribe our channel if you like it. Thank you, thank you for watching.